पूर्व केंद्रीय मंत्री व लोक जनशक्ति पार्टी के संरक्षक ramvilas paswan के निधन से खाली हुई Rajya Sabha की सीट पर कौन उम्मीदवार होगा, इसको लेकर अब भी असमंजस की स्थिति बनी हुई है। न तो लोजपा कुछ बोल रही है और न ही जदयू। वहीं बीजेपी की ओर से भी इस मामले पर अभी कोई पक्ष सामने नहीं आया है। हालांकि लोजपा के हिस्से की यह सीट उसी के खाते में रहेगी या नहीं, इसको लेकर संशय बरकरार है। दरअसल जिस तरह से पूरे बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान chirag paswan ने सीएम नीतीश कुमार को सीधे टारगेट किया, इससे दोनों ही दलों के बीच तल्खी साफ दिख रही है। मिली जानकारी के अनुसार चुनाव परिणाम के बाद भी chirag paswan को ना तो जदयू ने और ना ही भाजपा ने शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने का न्योता दिया था। ऐसे में चिराग के एनडीए में रहने या ना रहने को लेकर भी सवाल खड़े हो गए हैं। यहाँ यह बता दें कि लोकसभा चुनाव में सीट बंटवारे के दौरान समझौते के तहत भाजपा ने अपने कोटे से पासवान को यानी ramvilas paswan को Rajya Sabha भेजा था। इस सीट पर लोजपा की फिर नजर है और दिवंगत ramvilas paswan की पत्नी reena paswan के लिए लोजपा को इस सीट की चाहत बनी हुई है। हालांकि इस मामले में chirag paswan का ना तो रुख साफ हुआ है और ना ही मीडिया में उनका कोई बयान ही अभी तक आया है। हालांकि मीडिया से अनौपचारिक बात करते हुए लोजपा नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा नेतृत्व से रीना के लिए इस सीट की मांग की है। लोजपा के नेता कहते हैं कि रीना को Rajya Sabha भेजना ही पासवान के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि होगी। हालांकि जदयू के तल्ख तेवर को देखते हुए केंद्र में भाजपा की सहयोगी लोजपा की मांग को बिहार में पूरा करना अब भाजपा के लिए आसान नहीं होगा। ऐसे में एक नाम जिन्हें Rajya Sabha भेजे जाने की खूब चर्चा जोरों पर है, वो है भाजपा के वरिष्ठ नेता व पूर्व उप मुख्यमंत्री SushilKumarModi. दरअसल भाजपा में Rajya Sabha के लिए कई दावेदार हैं, लेकिन जदयू लोजपा के कड़वे रिश्ते के चलते भाजपा को अपने ही किसी सर्वसम्मत प्रत्याशी को आगे करना होगा। ऐसे में पूर्व उप मुख्यमंत्री SushilKumarModi के नाम की चर्चा काफी तेजी से चल रही है। गौरतलब है कि पिछले तीन दशक से SushilKumarModi बिहार में भाजपा की पहली पंक्ति के नेता रहे हैं। नीतीश कुमार से उनके करीबी रिश्ते को देखते हुए जदयू को उनके नाम पर कोई आपत्ति नहीं होगी। भाजपा को SushilKumarModi के नाम पर राजग के अन्य दलों के विधायकों को भी एकजुट रखने में मदद मिल सकती है। सीटों पर जीत हार के समीकरण के लिहाज से इस एकमात्र Rajya Sabha की सीट को निकालने के लिए किसी भी गठबंधन के पास विधानसभा में बहुमत का होना जरूरी है। अगर विपक्ष की ओर से भी प्रत्याशी खड़ा कर दिया जाता है तो 243 सदस्यीय विधानसभा में जीत उसी की हो सकती है जिसे प्रथम वरीयता के कम से कम 122 वोट मिलेंगे।
ऐसे में हालत यह है कि कोई भी दल अकेले इस अंक के पास भी नहीं पहुंच सकता। ऐसे में गठबंधन के सहयोगी दलों का साथ जरूरी है। भाजपा को अपने कोटे की इस सीट को बचाने के लिए जदयू की मदद की दरकार होगी। जाहिर है ऐसी स्थिति में कोई ऐसा प्रत्याशी ही जीत का हकदार हो सकता है जिसे राजग के सभी चारों घटक दल यानी वीआईपी, हम, जदयू और भाजपा पसंद करेंगे।